नमस्कार मेरे नाम पिंटु शिंग यादो है और आप देखना शुरू कर चुके हैं नेउस लेब दोस्तों बिहार के पुर्णिया जिले की रुपॉली विधान सभा स्टीट पर होने वाले उपचुनाव पर महागडबंधन में अभी तक प्रतियासी गोशित नहीं किया है इस बीच रुपॉली से विधायक रहे बीमा भारती ने दावा किया है कि रुपॉली उपचुनाव में उन्हें या फिर उनके पती और धेश मंडल को ही रुपॉली का सिंबल मिलेगा बीमा भारती ने अपने पती के साथ मंगलवार को पटना इस्थीत राबरी आवास में आर्जेडी शुप्रिमो लालु प्रिशाद यादों से मुलाकात कि इसे पहले बीमा ने कहा था कि वो इस बार रुपॉली से चुनाव नहीं लड़ेगी बलकि उनके पती आर्जेडी के सिंबल पर या फिर निर्दली ये उप चुनाव लड़ेगे राबरी आवास के बाहर पत्रेकारों शेबाचीच में बीमा भारती ने कहा कि लालु से बात हो गई है रुपॉली से वे या उनके पती ही चुनाव लड़ेगे कुनिया लोगसभा सेट पर बुरी तरह हार मिलने पर बीमा भारती ने कहा कि लोगसभा और विधान सभा चुनाव में धर्ती और आश्रिमान का फर्क होता है उस समय उन्हें कम समय मिला था तो वहीं दुसरे दल यानि कि जेडिव से आई थी और नया सिंबल मिला था इस से लोग जो है ओ कहना कहीं कन्फियोज हो गए थे उन्होंने ये भी दावा किया है कि उनकी बिधान सभा रुपावली से लोगसभा चुनाव में जडिव को इतनी लीड भी उनकी वज़ा से मिली है छेतरी की महिला आए लोग समझ नहीं पाए कन्फियोज हो गए और जादा वोट जेडिव को मिल गया लोगसभा चुनाव में हार पर उन्हें कहा कि राजनीती में हार जीत लगी रहती है राजनीती थोड़ी न छोड़ देंगे सीपियम के पुर्णिया स्टीट पर दावे पर उन्हें कहा कि ऐसी कोई भी बात नहीं है मत्यारे के रुपावलिस से जेडिव की विधायक रही विमा भारती ने लोगसभा चुनाव दोज़ार चुनाव में पाला बदलकर आरजेडी का दामन थाम रिया था लालू यम तरिश्वियादो ने उन्हें आरजेडी के सिंबल पर पुरणिया से लोगसभा इलेक्षन लड़वाया था मगर उन्हें निर्वाचन आयोग ने उप्चुनाव की भुष्णा केस के लिए नमांकन की प्रक्रिया जारी है 21 जूनको नॉमिनेशन का आखरे दिन है जड़ेव से कलाधर मंडल को टिकर दिया गया है जो 2020 के विधान सबर चुनाव में निर्दलिये लड़े थे और चोथे नमन पर रहे थे उनका नमांकन मंगलवार को होना है महागरबंदन शेप प्रत्यासी की अधिकारी गोश्कना बाकी है क्योंकि आरजेडी से बीमा भारती और उनके पती तावाट फूक रहे तो वहीं सहियों के दल से पीम भी यहां से चुनाव लड़ने का एलान कर चुकी है बाकी आप लोग इस पर क्या सोचते हैं क्या इस वारू पॉलिस से जित पाएंगी इस पर अपने पत करिया बताएए